नमस्कार दोस्तों, gold price in India YouTube channel में आपका स्वागत है। राजस्थान सरकार की हर महत्वपूर्ण योजना की जानकारी सबसे पहले प्राप्त करने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दे। राजस्थान सरकार ने आम जनता को दिया बड़ा धोखा। राजस्थान में तीन नई योजनाएं होंगी लागू। एक परिवार एक नौकरी योजना को लागू करेगी राजस्थान सरकार। जिन परिवारों में कोई भी सदस्य सरकारी नौकरी में नहीं है उसे परिवार के एक सदस्य को नौकरी दी जाएगी। नौकरी योग्यता के अनुसार मिलेगी, जितनी पढ़ाई लिखाई होगी उसके मुताबिक नौकरी दी जाएगी। सरकार की तरफ से कहा गया है कि राशन कार्ड को परिवार का आधार माना जाएगा, मतलब कि एक राशन कार्ड में जितने लोगों का नाम है उनमें से अगर कोई सरकारी नौकरी नहीं है तो एक सदस्य को नौकरी प्रदान की जाएगी। सरकार की इस योजना का फायदा राजस्थान की लाखों परिवारों को मिल सकेगा। ये योजना लागू करने वाला राजस्थान देश का दूसरा राज्य होगा। योजना के अंतर्गत आवेदन लिए जाएंगे। पहले चरण में पांच जिलों का चुनाव किया जाएगा। पांच जिले कौन कौन से हैं उसकी पूरी लिस्ट आपको इस वीडियो में मिलेगी। पहले चरण में सरकार पांच जिलों में योजना लागू करके देखना चाहेगी कि योजना कैसे काम करती है। उसके बाद अन्य जिलों में इस योजना को लागू किया जाएगा। तो राजस्थान सरकार की इस योजना का फायदा आपके परिवार को भी मिल सकता है। सरकार की तरफ से चुनाव से पहले बड़ा ऐलान किया गया है जिसमें जनता को फायदा दिया जाएगा। इसके साथ ही अब मध्य प्रदेश की तर्ज पर एक परिवार की एक महिला को सरकार की तरफ से एक हजार पाँच सौ रुपये प्रति महीने दिए जाएंगे, जिसमें राशन कार्ड को आधार माना जाएगा। राशन कार्ड में जितने सदस्यों का नाम है उसके मुताबिक सरकार की तरफ से महिलाओं को एक हज़ार पाँच सौ रुपये दिए जाएंगे। महिला की आयु 21 साल से ज़्यादा होनी चाहिए एवं 60 साल से कम, तभी इसका फायदा मिल सकेगा। सरकार की तरफ से कहा गया है कि सरकार हर महीने एक हज़ार पाँच सौ रुपये प्रदान करेगी। महिला राजस्थान की मूल निवासी होनी चाहिए। Ration card, Aadhaar card, PAN card एवं महिला के पास जन्म प्रमाण पत्र, आधार कार्ड ये डॉक्यूमेंट होनी चाहिए तो आप इसमें ऑनलाइन आवेदन कर सकेंगे, इस योजना का फायदा उठा सकेंगे। Passport size photo, Aadhaar card, ration card, स्वयं का समग्र आईडी, परिवार का समग्र आईडी, बैंक खाता जो आधार से लिंक हो, निवास प्रमाण पत्र, मोबाइल नंबर। लाडली बहना योजना के लिए पात्रता। लाडली बहना योजना का लाभ लेने के लिए आवेदक राजस्थान का स्थायी निवासी होना चाहिए। आवेदन करने वाली महिला विवाहित होना चाहिए, तभी आवेदन कर पाएंगी। इस योजना का लाभ लेने के लिए आवेदक की आयु तेईस से साठ वर्ष के मध्य होना चाहिए। आवेदन करने वाली महिला के परिवार की वार्षिक आय दो लाख पचास हजार से अधिक नहीं होना चाहिए। आवेदन करने वाले के पास पाँच एकड़ से अधिक भूमि नहीं होना चाहिए।
इस योजना के अंतर्गत विधवा, तलाकशुदा, परित्यक्त महिलाएँ भी पात्र होंगी। लाडली योजना में अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, पिछड़ा वर्ग और सामान्य वर्ग के पात्र होंगे। लाडली बहना योजना के लिए आवेदन प्रक्रिया। अगर आप लाडली बहना योजना में आवेदन करना चाहते हैं तो अभी इस योजना के लिए कोई वेबसाइट लॉन्च नहीं की गई है। इस योजना में आवेदन करने का कोई ऑनलाइन माध्यम नहीं है। इसके लिए हर शहर और गाँव में कैंप लगाया जाएगा जहाँ से आप आवेदन फॉर्म भर सकते हैं। इसके लिए आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं, अपने गाँव से ही आवेदन कर सकते हैं। बेटियों के कल्याण हेतु सरकार द्वारा विभिन्न प्रकार की योजनाएँ संचालित की जा रही है। इसी प्रकार आप राजस्थान सरकार द्वारा बेटियों के लिए एक नई योजना की शुरुआत की गई है, जिसका नाम राजस्थान लाडो प्रोत्साहन योजना है। इस योजना के माध्यम से सरकार द्वारा बेटियों के जन्म पर दो लाख का सेविंग बॉन्ड के रूप में मुहैया कराई जाएगी। इस योजना का लाभ राज्य की सभी गरीब परिवार की बेटियों को दिया जाएगा ताकि गरीब परिवार में बेटियों के जन्म को बोझ न समझा जाए और उनका पालन पोषण अच्छे से कर सके। ये योजना बेटियों को प्रोत्साहित कर उन्हें आगे बढ़ाने और उनका भविष्य उज्जवल बनाने में सहायता करेगी। राजस्थान सरकार द्वारा बेटियों को लाभ पहुंचाने के लिए हाल ही में लाडो प्रोत्साहन योजना की शुरुआत की गई है। इस योजना के माध्यम से राज्य की गरीब परिवार की बेटियों को दो लाख के सेविंग बॉन्ड से वित्तीय सहायता प्रदान की जाएगी। इस योजना का लाभ बालिका के जन्म से ही दिया जाएगा। राजस्थान लाडो प्रोत्साहन योजना के तहत बालिका के जन्म के बाद छठवीं कक्षा से लेकर बारहवीं कक्षा व कॉलेज स्तर तक पढ़ाई के लिए सरकार द्वारा सहायता प्रदान की जाएगी। बालिका को हर कक्षा में श्रेणी के अनुसार आर्थिक सहायता प्रदान की जाएगी। अब इस योजना के माध्यम से राज्य के गरीब परिवारों में बेटियों का जन्म होगा तो उन परिवारों के लिए बेटियाँ बोझ नहीं रहेगी, क्योंकि बेटियों का पालन पोषण सरकार द्वारा प्रदान की जाने वाली आर्थिक सहायता के माध्यम से किया जा सकेगा। राजस्थान सरकार की यह योजना बेटियों के उज्जवल भविष्य का निर्माण करेगी। राजस्थान की भजन लाल शर्मा सरकार ने राज्य में लड़कियों की सुरक्षा और उनकी सहायता के लिए लाडो प्रोत्साहन योजना को लागू करने का ऐलान किया है। इस योजना के तहत गरीब परिवारों में लड़कियों के जन्म पर सरकार द्वारा सेविंग बॉन्ड के रूप में वित्तीय सहायता प्रदान की जाएगी। गरीब परिवारों में लड़कियों के जन्म पर उसके माता पिता को एक लाख रुपए तक की आर्थिक सहायता राशि का लाभ दिया जाएगा, जिससे न केवल गरीब घरों में पैदा होने वाली कन्याओं का स्वास्थ्य बेहतर होगा बल्कि उनका भविष्य भी उज्जवल हो सकेगा। ये प्रोत्साहन योजना गरीब घरों की बेटियों का भविष्य सुरक्षित करने में मदद करेगी, जिससे लिंग अनुपात के भेदभाव को कम किया जा सकेगा। राजस्थान सरकार द्वारा लाडो प्रोत्साहन योजना को शुरू करने का मुख्य उद्देश्य राज्य में गरीब परिवारों में बेटियों के जन्म और शिक्षा हेतु प्रोत्साहित करना है और वर्तमान समय में बेटियों के प्रति समाज में फैली कुरीतियाँ को बंद करना है।
जिससे कन्या भ्रूण हत्या को कम किया जा सके। वहीं बहुत से लोग बेटियों को बेटों की तुलना में कम महत्व देते हैं और बेटियों के जन्म को बोझ समझते हैं, लेकिन अब ऐसा नहीं होगा क्योंकि राजस्थान सरकार लाडो प्रोत्साहन योजना के अंतर्गत बालिका के जन्म पर दो लाख की सेविंग बॉन्ड से वित्तीय सहायता प्रदान करेगी। आर्थिक सहायता का लाभ मिलने से बेटियां प्रोत्साहित होगी और गरीब लड़कियां भी आगे की पढ़ाई बिना किसी रुकावट के कर सकेगी। राजस्थान लाडो प्रोत्साहन योजना के तहत बेटियों को आर्थिक सहायता राशि समय समय पर सरकार द्वारा किस्त के रूप में जारी की जाएगी। कक्षा छठवीं से लेकर 21 वर्ष की आयु पूर्ण होने तक सरकार द्वारा बेटियों को आर्थिक सहायता प्रदान की जाएगी, जिसका विवरण नीचे टेबल में दिया गया है कि बेटियों को कब और कितनी सहायता दी जाएगी। राजस्थान लाडो प्रोत्साहन योजना को मध्य प्रदेश में संचालित की जा रही लाडली लक्ष्मी योजना की तर्ज पर भाजपा सरकार द्वारा शुरू किया गया है। इस योजना के माध्यम से बेटी के जन्म पर दो लाख रुपए का सेविंग बॉन्ड से वित्तीय सहायता प्रदान की जाएगी। इस योजना के माध्यम से बेटी के जन्म से लेकर विवाह तक सरकार द्वारा आर्थिक सहायता दी जाएगी। ये वित्तीय सहायता राशि बेटी को पढ़ाई के लिए कई किस्तों में प्रदान की जाएगी। लाडो प्रोत्साहन योजना के तहत आर्थिक सहायता राशि बालिका को छठवीं कक्षा से लेकर 21 वर्ष की उम्र तक प्रदान की जाएगी। सरकार द्वारा प्रदान की जाने वाली आर्थिक सहायता राशि बालिका के बैंक खाते में भेजी जाएगी। राजस्थान लाडो प्रोत्साहन योजना का लाभ राज्य के सभी गरीब, पिछड़े एससी और एसटी वर्ग के परिवारों को मिलेगा। इस योजना के माध्यम से कन्या शिक्षा में वृद्धि होगी। पात्र कन्याएं आर्थिक रूप से सशक्त एवं आत्मनिर्भर होगी और राज्य में शिक्षा के क्षेत्र में वृद्धि हो सकेगी। आर्थिक रूप से पीड़ित परिवारों की बेटियों को शिक्षा की ओर प्रेरित किया जा सकेगा। इस योजना के माध्यम से भ्रूण हत्या जैसे अपराध को रोकने और बेटियों को शिक्षा की ओर प्रोत्साहित करने में मदद मिलेगी। सरकार की तरफ से पूरे राजस्थान में नई योजनाएं लागू की जाएगी। आम जनता को तोहफा देने के लिए आप राजस्थान के कौन से जिले से हैं, कमेंट करके बताएं। आपके जिले की जानकारी हम आप तक सबसे पहले पहुंचाएंगे, तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबाएं।